Hello students, good morning. How are you all? I wish you all are fine. Today we will do worksheet 26 lesson. This is Jody's Fawn continued. हम पढ़ रहे हैं chapter This is Jody's Fawn. तो आज हम इसी को कंटिन्यू करेंगे। ओके, तो हम स्टार्ट करते हैं worksheet A. Put the sentences in the correct order in the blanks below. हमें नीचे सेंटेंसेस दे रखा है, हमें स्टोरी के अनुसार उन सेंटेंसेस को अरेंज करना है करेक्ट ऑर्डर के अंदर। तो फर्स्ट सेंटेंस है हमारा, Penny felt hemmed in when Jody propose to bring the phone home. Penny जो है बिल्कुल ही स्टिल हो गया था जब uh, उसने जोडी ने प्रपोज किया कि वो फ़ोन को घर लेकर आए आएगा। ओके, तो ये तो देखो आपको स्टूडेंट्स कब हुआ था, जब जोडी ने कहा था कि वो फ़ोन को लाना चाहता है। ओके, तो ये सेंटेंस है एक। Millville offer to give a, second sentence है हमारा, मिलविल ने offer to give a ride to Jody to find the phone. Millville ने ऑफर किया जोडी को कि वो उसके साथ घोड़े पर जाए और फ़ोन को ढूँढने में वो उसके साथ जाएगा, उसकी मदद करेगा। Okay, third sentence, Fawn's mother was killed. Fawn की मदर को मारा गया था। तो ये देखो स्टार्ट स्टोरी के स्टार्टिंग में ही फ़ोन की मदर को मारा गया था ना, क्यों? क्योंकि उसके फादर की जान बचाने के लिए। Okay, Jody sent Millville back. जो जोडी ने मील व्हील को वापस भेज दिया। ओके, जब वो फॉरेस्ट में गए थे तब वो जोडी जो है चाहता था कि यदि मुझे वो मिल गया फ़ोन तो भी मैं अपनी अच्छी फीलिंग्स मील व्हील के साथ शेयर नहीं करूँगा, अगर नहीं मिला तो रोएगा, वो फीलिंग भी वो शेयर नहीं करेगा। तो उसने मील व्हील को वापस भेज दिया था। Jody's mother was stunned at what Jody had said. Jody की मदर सरप्राइज्ड हो गई एकदम जब जोडी ने कहा कि वो फ़ोन को लेने जाएगा, फॉरेस्ट में जाएगा। तो देखो इनका क्या सीक्वेंस है, पहले पे third, Fawn's mother was killed, Fawn की मदर को पहले मारा गया था, स्टार, स्टार्टिंग में ही बता दिया गया था स्टोरी की, तो थर्ड आएगा पहले ऑर्डर के अनुसार, थर्ड आएगा फर्स्ट पे और फिर आएगा फर्स्ट वन। पेनी ये बात सुनकर बिल्कुल स्टिल हो गया था, मोमेंट नहीं हुई उसकी बॉडी को। फिर ये फिफ्थ वन, जोडीज मदर जो है वो भी सरप्राइज होगी जो जोडी ने कहा कि वो फ़ोन को लेने जाएगा। फिर सेकंड वन, जब ये हो गया कि वो जाएगा तो मील व्हील ने ऑफर किया था कि वो उसको अपने साथ लेकर जाएगा, तो सेकंड आएगा। और लास्ट में फोर्थ वन, जोडी ने फॉरेस्ट में मील व्हील को वापस भेज दिया था, ये फोर्थ आएगा। तो इनका ऑर्डर क्या हो गया, correct order three one five two four. Okay, अब हम स्टोरी को आगे पढ़ते हैं। Read the following passage from the lesson. अब हमें जो है ये पैसेज दे रखा है स्टोरी में, स्टोरी से आपके चैप्टर की this is Jody's Fawn story से। Okay, he waited for the sound of the hooves to end then cut to the right. तो आपने अब तक पढ़ा था कि मील व्हील को वापस भेज देता है, तो जो जोडी है वो इंतज़ार करता है कि जो हॉर्स की हूव्स की आवाज़ जो है वो ख़त्म हो जाए, इसका मतलब मील व्हील वहाँ से चला गया, काफ़ी दूर चला गया है। फिर वो जो है राइट की तरफ मुड़ता है जोडी। ओके, जब उसको पैरों की आवाज़ नहीं आती हॉर्स के, इसका मतलब मील व्हील चला गया है वहाँ से, और फिर वो राइट की तरफ टर्न करता है।
The scrub was still, जो झाड़ियाँ थी वहाँ पर वो बिल्कुल स्टिल थी, उनको कोई मूवमेंट नहीं हो रहा था। Only his own crackling of twigs sounded across the silence. सिर्फ वो जो झाड़ियों को अलग कर रहा था ट्विक्स को, शाखाओं को, सिर्फ उसकी आवाज़ आ रही थी और बिल्कुल वहाँ पर जो है साइलेंस था। He wondered for an instant, एक क्षण के लिए तो उसे भी आश्चर्य हुआ, if he had mistaken his direction, कि उसने गलत रास्ता तो नहीं ले लिया है। Then buzzard rose in front of him and flapped into the air. तभी उसे जो है बजर्ड की आवाज़ आई। ये जो है एक पक्षी होता है जो कि मांस खाता है, मीट खाता है, उसके जो है आवाज़ आती है उसके पंखों के फड़फड़ाने की। He came into the clearing under the oaks. तभी वो जो है एक ओक के नीचे आता है, झाड़ियों को इधर उधर करते हुए, अपने रास्ते को क्लियर करते हुए। Buzzard sat in a circle around the carcasses of the doe. Doe की डेड बॉडी के चारों तरफ बजर्ड्स बैठी हुई थी। ये देखिए बजर्ड है ये, जिसको जो है ये पक्षियाँ, ये देखिए डेड बॉडी है डो की और चारों तरफ ये बजर्ड्स बैठे बैठी हुई है। They turn their heads on their long scrawny necks and hissed at him. उन्होंने पीछे की अपनी गर्दन, जब वहाँ पर वो जोड़ी आया और पीछे की उन्होंने अजीब सी जो गर्दन, स्क्रॉनी गर्दन थी, वो उसके ऊपर हिस किया, साउंड निकाले उन्होंने। He threw his bow at them. और उसने भी क्या किया, बो क्या होता है, बड़ी ब्रांच को हम बो बोलते हैं, पेड़ की जो बड़ी ब्रांच है, उसने फेंका जोड़ी ने उनकी तरफ। And they flew into an adjacent tree. वो साथ में जो नियर बाई ट्री था उस पर वो उड़कर बैठ गई। The sand showed large cat prints, but the big cats killed fresh and they had left the doe to the carrion birds. वहाँ पर जो है मिट्टी पर दिखाई दे रहे थे एक बड़ी कैट के चिन्ह, पैरों के चिन्ह, लेकिन बड़ी कैट जो है वो हमेशा फ्रेश मीट खाती है, मार कर खाती है। ओके, इसलिए उसने उस डेड बॉडी को छोड़ दिया था फ्रेश कैट ने, किसके लिए, कैरियन बर्ड्स के लिए, जो बर्ड्स मीट खाते हैं उनके लिए उस डो को लेफ्ट कर दिया था, क्योंकि बिग कैट जो है मरे हुए एनिमल को नहीं खाती, वो फ्रेश मीट खाते हैं। He parted the grass at the place where he had seen the fawn. अब वो उसी जो है स्थान पर आ गया जहाँ उन्होंने फ़ोन को देखा था, उसी ग्रास वाले स्थान पर आ गया। It did not seem possible that it was only yesterday. ऐसा नहीं लग रहा था कि कल ही जो है उन्होंने ऐसा किया था, उस फ़ोन को वहाँ छोड़ा था, ऐसा नहीं लग रहा था। The fawn was not there, वहाँ पर फ़ोन नहीं था, डो का बेबी नहीं था। He circled the clearing, there was no sound no sign. वहाँ पर न तो आवाज़ थी ना कोई उसका चिन्ह दिखाई दे रहा था फ़ोन के बारे में। The buzzards clacked their wings, और जो बजर्ड थी वो अपने पंखों को फड़फड़ा रही थी। क्यों? Impatient to return to their business, अपने काम में दोबारा वापस आने के लिए, मतलब उस डेड बॉडी को खाने के लिए। He return to the spot where the fawn had emerged and dropped on all fours. फिर वो उस स्थान पर आ गया जहाँ पर वो फ़ोन जो है था और वो गिर गया था उसके चारों पैरों से। Studying the sand for the small hoof prints, फिर वो देखने लगा ध्यान से कि उसके छोटे छोटे पैरों के निशान के बारे, निशानों को। The night's rain had washed away all tracks, लेकिन रात को बारिश आई थी इसलिए वो सारे चिन्ह मिट गए थे। लेकिन वहाँ पर except those of cat and buzzard, buzzard के और कैट के प्रिंट, फुटप्रिंट्स वहाँ पर थे। ओके, उसके फ़ोन के फुटप्रिंट्स नहीं थे। तो अब हम करते हैं इसके क्वेश्चन आंसर। ये देखिए C part, fill in the following blanks using the hints below. हमें ब्लैंक फिल करने हैं, ऑप्शंस हमें दे रखे हैं। Who was it that went away on the horse, वो कौन था? That went away on the horse, जो घोड़े पर वापस चला गया था। कौन? Penny? No. Melville. Yes, Melville को वापस भेज दिया था ना जोडी ने कि वो चला जाए वहाँ से, अब वो ढूंढ लेगा जोडी फ़ोन को। Okay, second question is Jody was trying to find blank his way the fawn rare plants. जो जोडी ढूँढने की कोशिश कर रहा था क्या? फ़ोन को। तो इसका आंसर आएगा the fawn. Okay, Jody had come to the place where blank there was a stream of water. Jody उस स्थान पर आ गया था जहाँ पानी की स्ट्रीम बहती थी, नदी बहती थी। He had seen the fawn. Yes, जहाँ उसने फ़ोन को देखा था। He had seen the fawn, ये इसका करेक्ट आंसर है। Okay, next question is Jody got rid of the buzzards by throwing his at them. Jody ने उन बजर्ड से मुक्ति पाई, उनको दूर भगाया, किससे? बॉल फेंक कर या बो फेंक कर? बो फेंक कर। बो क्या होती है? एक बिग ब्रांच ऑफ ट्री, बड़ी ब्रांच को हम बो कहते हैं, पेड़ की बड़ी ब्रांच को। तो उसने बो फेंकी थी उनकी तरफ। Okay, fifth one is whose footprints did the sand show. किसके फुटप्रिंट्स दिखाई दे रहे थे मिट्टी पर? बिग कैट्स और बजर्ड्स, दोनों के दिखाई दे रहे थे, buzzards and big cats. Okay student, अब नेक्स्ट है what did the buzzard do on seeing Jody. Jody को देखकर बजर्ड्स ने क्या किया? उसकी तरफ हिस की साउंड की। यस, हिस्ड एट हिम। तो इसका आंसर है हिस्ड एट हिम। ओके, उसकी तरफ वो घुर्रा है, हिस किया उन्होंने। Seventh one is why did the buzzards clack their wings. वो अपने परों को, जो विंग्स थे उनको क्यों फड़फड़ा रहे थे? अपने काम में वापस आने के लिए, अभी अभी मैंने बताया था। तो इसका आंसर होगा to return to their business, अपने काम में, डेड बॉडी को खाने के काम में वापस आने के लिए। Okay, eighth one is find a word from the above extract which means. Extract से आपको वर्ड बताने हैं। नियर बाय, नियर बाय देखो एडजेसेंट आया था हमारा, एडजेसेंट क्या होता है? नियर बाय, क्योंकि जो वो थी बजर्ड्स थी वो एडजेसेंट ट्री पे चली गई जब वहाँ पर कौन आया, जब वहाँ पर जोडी आया, जोडी ने जब बो को फेंका तो एडजेसेंट होता है हमारा near by. A large branch of tree क्या होता है? बो। अभी अभी तो उसने बो फेंकी थी, फिर वो चली गई थी एडजेसेंट ट्री के ऊपर, तो इसमें आएगा B O U G H, bough. Bough का क्या मीनिंग होता है? A large branch of tree, B O U G H. तो ये थी आसान सी वर्कशीट स्टूडेंट, आपको समझ में आ गई होगी। Thank you for watching, have a nice day.